आईए हम बाइबल के वच्छन में से सीखने जाएंगे आज का वच्छन है मत्ती सताइस उसका च्यालिस में पढ़ूंगा तीसरे पहर के निकट येश्व ने बड़े शब्द से पुकार कर कहा एली एली लमा शबगतानी अर्थात है मेरे परमिश्वर है मेरे परमिश्वर तुने मुझे क्यों छोड़ दिया है बहुत ही अच्छा वच्छन है बहुत ही गंबिर वच्छन है बहुत ही दुख बड़ा वच्छन है येशु की द्वारा अपने पिता का कहा गया शब्द है एक बिचुडने की गड़ी में कहा गया शब्द है दुख के उठाते उठाते मरने से पहले कहा गया शब्द है और एक इंसान का संबन एक पिता से कितना गहरा होता है ये इस शब्द में वो गहराई चुपी हुई है दुनिया मेंने यहाँ समझाने का प्रियास किया है ये एक पृत्वी है ये सुर्य है जो लाइट दे रही है और परमेश्वर ने इसी को ही अदन की वाटी का बनाना बनाया और आदम को रखा इसी वाटी का की उपर परमेश्वर आया जाया करते लेकिन जिस समय इंशान के अंदर पाप का स्वबाव आया तब परमेश्वर उससे चुप गए फिर भी फलो फुलो और प्रित्वी को भर्दो ये वाला सिर्वाच से दुनिया बढ़ती रही परमेश्वर भी मनुश्वर से संबंद अस्तापिद करने के लिए उसके पीछे लगे रहें उसे सिखाते रहें और बहुत बड़ा सास्त्र की नियम उसको देते रहें फिर ऐसा हुआ कि दाउत के पुत्र सुलेमान ने एक मंदीर बनाया और परमेश्वर ने उसमें बोला था कि मैं अपने उपस्तिती वहां दूंगा और कई समय तक इस मंदीर में जो येरुश्यलेम का पवित्र मंदीर कहते हैं उसमें यहवा रहते थे और लोग जो आते थे वहां दस्तक देते थे मननत मांगते थे वह यहवा परमेश्वर पुरा करते थे लेकिन इनको यहां आना होता था अल जब यहां देखते ह gitti हैं जिस समय परमेश्वर का पुत्र और मनुष्य का पुत्र दोनों सोबाव से लेस इसुमस इस दुनिया में आए और सब मनुशु का पाप उसने अपने उपर ले लिया और सबसे बड़े पहाड के उपर जड़ करके जब वो मृतियों को प्राप्त हो रहे हैं उस समय इसु की उम्रत तो 33-33 साल सम्थिंग रही लेकिन बाकी सारे समय में परमेश्वर का पुत्र कभी नहीं कहा उसने कहा कि में और पिता एक है और हम दोनों ही मिल करके सब काम करते हैं लेकिन इस क्रूस के उपर उसने बड़े गंविर शब्द कहे पिता ने मुझे छोड़ दिया है अर्थात जिस समय पाप को उन्होंने भर लिया दुनिया के तब पाप के साथ परमेश्वर रह नहीं सकते हैं इसलिए जब मर रहे थे तब पिता ने उसको साथ नहीं दिया क्योंकि बलिदान बहुत जरूरी था पाप का भुक्तान करना बहुत जरूरी था और कोई इनसान इस भुक्तान को नहीं कर सकता था क्योंकि हर कोई पापी था लेकिन निर्दोश वेक्ति चाहिए था तो ये श्यमसी निर्दोश होकर के बलिदान हुए तब उन्हें ये जो वच्छन कहा वो बड़ा आशिस वच्छन है और परमेश्वर का पुत्र जब छोड़ दिया गया उस समय जब उसमें से प्राण निकल करके अलग हुए तब पिता पुत्र के सरीर से चले गए अर्था इसमें उपस्तित रहते थे यहवा उसका पिता जो इंसान बनाने वाला 100% उपस्तित रहते थे इसलिए मनिश्व के सारी गतिविद्या इश्व के अदिन थी समुंद्र उसके अदिन था सारी बाते अदिन थी लेकिन जब यहां से पिता का आत्मा निकल गया उस समय एक बड़ी गटना फिर गटती है उसी प्रदेश में यरिशले मंदीर भी दो भागों में तूट गया और वहां से भी पिता ने अपनी उपस्तिती देना बंद कर दिया और पिता वहां से चले गए यहां मंदीर से चले गए तब क्या हुआ मंदीर दो पड़दों में फट गया और यहवा ने सोचा है कि जब मेरा पुत्र जो पवित्र जिन्दगी जीता है उसमें से मैं निकल सकता हूँ तो मैं हाथ के बनाए हुए जो इंसान मंदिर में वहाँ अपनी उपस्तिती क्यों दो अर्था तब यहवा पूरी प्रिथवी के उपर से उठ गए और तब यह इश्यू के अंदर से शरी पिता का आत्मा गया तब लाश बना यैश्यू का शरीर और जब ये पवित्र शरीर लाश बना तब क्या हुआ तब सूरिये ने पृत्वी पर अपना प्रकाश चुपा दिया और सारी पृत्वी के उपर अंदेरा चा गया देखिए आज लोग मरते हैं लेकिन उसका कोई वेल्यू नहीं है किडे मकोडे की तरह लोग मर रहे हैं पहाड़ी पे इशू का मरना एक बहुत ही पहुत गोलिक परिवर्तन वाला साबित हुआ तब यहवा परमेश्वर वहां से चले गए तीन दिन इशू की लाश कबर में रही और फिर इशू जीवित हुआ और उसने तब से मंदीर में उपस्तितिति देना बन किया और उसने अनुग्रह का समय शुरू किया जब इशू मसी पुनर जीवित हुए अर्था जो भी इंसान जहां कहीं भी प्रातना करेगा वहां पर पवित्रा आत्मा उसको ढूंटे ढूंटे चला जाएगा प्रभु के चेले और कुछ लोग जो विश्वासी थे एक घर में इकटा थे और तब इशू मसी जीवित हो चुके थे और तब पवित्रा आत्मा बहुत आज से उत्रा देखिए मंदीर में नहीं उत्रा जहां एक घर में प्रातना हो रही थी वहां पर पवित्रा आत्मा उ जता है और फिर यह जो भर गए पवित्रात्मा एक जगए इकटे न रहे कहीं कहीं परदेशों में चले गए और कि यह बड़ी आशिश का कारण हो गया हालेलूया हम धन्यवाद करें परमेश्वर का कि उस समय पेंते कोस्त की दिन पवित्रात्मा घर में शिश्यू पर और प्रात्ना करने वालों पर उत्रा और सारे पूर्ण हो गये अर्था जो पहले आपूर्ण मनिश्य थे जो पाप का सोबाव से डरे हुए थे उसमें पवित्रात्मा अर्था पीता का सोबाव पूत्र का अनुग्रह यह सब कम्पलीट रूप से इसमें उतर गया और ये बहुत पूर्ण हो करके तब ये दुनिया के सारे राज को यह समझ गए भीमारियां स्राप सेतान बाइबल मंदीर और सारी बातों को समझ चुके थे ये लोग क्योंकि ये पवित्रात्मा इनको सारी बाते सिखा सकते सिखा रहा था आज हम देखते हैं ये वर्ल् करने वाले लोगों लोग दोड़ दूप कर रहे हैं इस प्रती के उपर उथल पूथल करने के लिए कुछ ने कुछ कर जो नाम कमाने लिए बहुत सारे लोग आये और गएं कोई नाम उनको नहीं मिला तो आज हम इस वच्छन के अनुसार आज हमारा संबंध हमारे यहवा स से कैसा है प्रभी येश्व ने हमें उसके मित्र, सिश्य, भाई, बहेन और माता कहने के लिए उसने बोला है लेकिन येश्व का हम तबी वह रिस्ते में जुड़ सकते हैं जब हम उसके वच्छन को मानेंगे प्रेश्ट लोर्ड, गोड ब्लेश्यो, माई डियर फ्रेंड् पर हम इस समय पवित्रा आत्मा से बरे हुए हैं, बाप को हमने हमारे जिंदगी से निकाल के लग कर दिया है, जरूर हमें डरने की बात नहीं है, प्रिथ्वी के उपर बाइबल में बहुत सारी पुष्टे की हैं, जो आने वाले समय के उपर हमें सिखाती हैं, तो हम परा नहीं सकता, और उसके जीवन को बरबाद नहीं कर सकता, लेकिन अभी तक हमने हमारे जीवन में अगर बदलाव नहीं किया, पवित्रता में नहीं चले, तो आज हमारे पास समय हैं, जो भी यह समय, यही सुरिय है, जो ईश्यू के मृत्यू के उपर उसने अंदेरा किय आज हमारे पास यह समय हैं, अगर एक यह सी बहुतीक सी जी भी अपने पिता का समान करती हैं, अपने बनाने वाले के लिए आदर करती हैं, तो हम एक जीवित प्राणी हैं, हम खुद परमेश्वर के मंदिर हैं, तो जहां कहीं भी हैं, हम मंदिर बने रहें परमेश्वर के उसको आने दे उसको सिखाने दे और अपने आपको कठोर न करे God bless you और आप प्रात्न में बने रहे हमारे लिए भी प्रात्न करे ताकि हम परमेश्वर के रहश्य को सिखे और इस दुनिया में पूर्णता प्रात्त करे प्रभू हम सब को आशुष दे